हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ़ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Pisces, और आपके लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं page of wands and cohesion. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं किसी लेवल पे कॉन्ट्ररी सी एनर्जीज की बात करते हैं। जहाँ पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एंथुजियाज्म की बात करता है, या मैं कह सकती हूँ कि ओवर एंथुजियाज्म, ओवर एक्साइटमेंट की बात करता है, चाइल्डिश एनर्जीज की बात करता है, वहीं कोहेजन का कार्ड कहीं बहुत डिसिप्लिन तरीके से चलने की बात करता है, बहुत एक यू नो अगेन मैं कहूँगी ऑर्गेनाइज तरीके से चलने की बात करता है, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी चाहने की बात करता है। और देखिए इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो कहीं एक अगेन स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप लाना चाह रहे हैं इस Relationship के लिए और बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि वो डिसिप्लिन, वो स्ट्रक्चर आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं और बहुत इमेच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। इन द प्रोसेस देखिए बहुत एक हाई एंथुजियाज्म, बहुत एक हाई एक्साइटमेंट भी रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे happiness is to love and six of cups के कार्ड्स कहते हैं कि पास्ट पे या तो आप फोकस कर रहे हैं या फिर पास्ट से कोई चीज़ आपकी लाइफ में आ रहा है। और देखिए थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि जो भी अच्छे पल आपने अपने Partner के साथ पीछे बिताए, जो भी ब्यूटीफुल मेमोरीज़ हैं, आप उनके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उन मेमोरीज़, उन यादों के ऊपर बहुत फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पुराना कोई इवेंट, कोई Relationship, कोई इंसान, अगेन कोई चीज़ पुरानी है जिसके बारे में आप बहुत सोच रहे हैं या फिर जिस पे आप फोकस कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि पास्ट की कोई चीज़ आपकी लाइफ में मिड मई में या मई मंथ में आ रही है। और देखिए जो भी मेमोरीज़ हैं, जो भी पास्ट से रिलेटेड चीज़ है, वो कहीं हैप्पीनेस ही लेकर आ रही है, या फिर मैं कहूँगी एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में लेकर आ रही है। और देखिए जैसे कि इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं, एक फिगर अपने हाथ में एक you know पौधे को ग्रो कर रहे हैं और कुछ ऐसा ही आप भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे इस Relationship के लिए एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आप चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि थोड़ा सा भी इस Relationship को अगर आप नर्चर करेंगे, नरिश करेंगे, तो ये एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में ला सकता है, एक हैप्पीनेस, एक जॉय ला सकता है। और देखिए फिर से अगर हम इस कार्ड को रीड करें तो इस कार्ड में लिखा हुआ है हैप्पीनेस इज़ टू लव। तो आपकी सारी खुशी, आपकी सारी जॉय आप अपने Partner में ढूंढ रहे हैं या फिर आपके Partner से आपको मिल रही है। और देखिए हर अगेन मैं कहूँगी खुशी के लिए, जॉय के लिए आप अपने Partner के ऊपर डिपेंड करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे uniqueness and two of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं आपको ऐसे लग रहा है कि ये Relationship बिल्कुल अलग है, आपके Partner सबसे अलग हैं और बहुत ही डिफरेंट तरीके से आप अपने Partner को लव करना चाह रहे हैं, आप अपने Partner के साथ you know एक लाइफ स्पेंड करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं बहुत ही एक ट्रांसपेरेंसी भी आप मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को बहुत सिंपल रखना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई कुछ भी ऐसा ना हो जिससे कि चीज़ें कॉम्प्लिकेट हों, और शायद इसीलिए देखिए एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं और थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हो रही है, थोड़ा सा मैनेज करने में इश्यूज़ हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आप मैनेज कर पा रहे हैं, फिर भी आप बैलेंस ला पा रहे हैं। और देखिए ये बैलेंस भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Pisces के लिए प्रोफेशनल पर्सनल लाइफ में एक बैलेंस हो सकता है, कुछ के लिए फैमिली और Partner में एक बैलेंस हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी कि किसी भी चीज़ को लेकर एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं। अगेन इश्यूज़ हो रहे हैं, मैनेज करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है, लेकिन आप कर पा रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस देखिए काफ़ी एक फ्लक्चुएटिंग एनर्जीज रह रही हैं, काफ़ी अप एंड डाउन, काफ़ी इन एंड आउट आपको करना पड़ रहा है या फिर हो रहा है।
और अब देखते हैं Pisces की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एट ऑफ पेंटिकल्स। और एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड बहुत डिवोशन, बहुत डेडिकेशन के साथ अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक एफर्ट, एक मेहनत करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही Pisces आपके Partner के लिए भी कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए जनरल रीडिंग होती है तो सब Pisces के Partner के लिए डिफरेंट एरियाज हो सकते हैं जिनको लेकर एक मेहनत, एक एफर्ट Pisces आपके Partner कर रहे हैं। कुछ Pisces के Partner के लिए ये Relationship हो सकता है, अगेन जिसको लेकर एक मेहनत, एक एफर्ट कर रहे हैं, चीज़ों को बेटर करना चाह रहे हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। कुछ Pisces के Partner के लिए उनका वर्क, प्रोफेशनल फ्रंट, उनका करियर हो सकता है जिस पे वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और उसी एरिया में एक मेहनत, एक एफर्ट भी वो कर रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल पे हो, कहीं डीपर लेवल के लिए कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक उलझन, एक दुविधा, एक परेशानी भी वो महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये भी सब Pisces के Partner के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए एक्सटर्नल सिचुएशंस हो सकती हैं, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, कुछ के लिए इंटरनल किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा हो सकती है जिसकी वजह से एक परेशानी Pisces आपके Partner कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे क्रूसिबल एंड द हेरोफेंट के कार्ड्स कहते हैं कि वो आपके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, वो आपके साथ फैमिली चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए आपका साथ चाह रहे हैं, कहीं कॉन्क्रीट रियलिस्टिक चीज़ें चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड काफ़ी इश्यूज, काफ़ी मसले भी वो फेस कर रहे हैं। और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है सोसाइटी, रिलीजन या फिर कोई एल्डरली उनके घर में फिगर हैं जिनकी तरफ से ज़्यादा वो इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके साथ होते हुए भी कहीं पूरी तरीके से उनको आपका साथ नहीं मिल पा रहा है। देखिए इस कार्ड में भी दो बर्ड्स हैं, एक बर्ड पिंजरे के अंदर है और एक बाहर है। तो देखिए फिर से ये दोनों बर्ड्स साथ में हैं, लेकिन इस पिंजरे की वजह से कहीं मिल नहीं पा रही हैं। और फिर से देखिए ये पिंजरा सोसाइटी, रिलीजन की तरफ से एक रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं या फिर आपके Partner की ही थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम की तरफ से एक रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं, या फिर हो सकता है कि आपके Partner किसी चीज़ को लेकर बहुत रिजिड हो रहे हैं। और देखिए ये चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं कह रही हूँ, या फिर ये कार्ड्स you know इन्हीं चीज़ों के बारे में बता रहे हैं। लेकिन किसी भी तरीके की अगेन एक लिमिटेशंस हैं आपके Partner के लिए या फिर आपके लिए, जिसकी वजह से एक डिस्टेंस वो महसूस कर रहे हैं और कहीं इन्हीं चीज़ों को वो ओवरकम भी करना चाह रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि इसी वजह से एक कॉन्फ्लिक्ट भी वो महसूस कर रहे हैं। और कहीं देखिए एंड मे के लिए यहाँ पे टू बी इन लव का कार्ड कहता है कि जो भी लिमिटेशंस हैं, जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनको किसी लेवल पे वो ओवरकम भी कर पा रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्रूसिबल के कार्ड में यही बर्ड्स कहीं अलग-अलग हैं और इसमें बिल्कुल एक यूनियन होता हुआ दिख रहा है, बिल्कुल एक टुगेदरनेस होती हुई दिख रही है। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी कि ऐसा वो चाह रहे हैं या फिर जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, लिमिटेशंस हैं, उनको मन ही मन वो ओवरकम भी कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे फूल का कार्ड कहता है कि एक कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं या फिर नहीं देना चाह रहे हैं, उनकी काफ़ी केयर फ्री एनर्जीज रह रही हैं। कहीं वो देखिए एक इमेच्योर एनर्जीज में भी रहते हुए दिख रहे हैं, अपनी मस्ती में मस्त रहते हुए दिख रहे हैं, जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेना चाह रहे हैं। और देखिए एंड ऑफ मे के लिए कहीं एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव्स वो नहीं लेना चाह रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। तो Pisces देखिए आपकी मई स्टार्टिंग के लिए इमेच्योर एनर्जीज दिख रही थी, आपके Partner की कहीं मई एंड के लिए दिख रही हैं। और अगर ओवरऑल देखें तो देखिए आप दोनों की ही कहीं अगेन इमेच्योर एनर्जीज दिख रही हैं, जिसको ज़रूर आप भी अगर पाएँ तो चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए जब हम एक इनोसेंस के साथ चीज़ों को डील करते हैं, हम बहुत ही एक you know childish behaviour में रहते हैं, तब तक चीज़ें अच्छी रहती हैं, लेकिन इन द प्रोसेस जब हम इमेच्योर हो जाते हैं तब कहीं खुद ही हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। और अब देखते हैं Pisces की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो मई मंथ के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the initial difficulty and five of swords. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं। और देखिए ये भी सबके लिए थोड़ी-थोड़ी डिफ़र करेंगी। कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों ही एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कहीं एक अनफेयर एनर्जीज़ या फिर उसी से ही रिलेटेड एक चैलेंजेस आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए जजमेंट का कार्ड भी कहीं एंडिंग्स और बिगनिंग्स की बात करता है। तो या तो अगेन कोई एंडिंग कोई बिगनिंग में मंथ में हो रही है इस Relationship में, या फिर आप करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी या फिर अदरवाइज़ भी काफ़ी इश्यूज़, काफ़ी चैलेंजेस आप फेस कर रहे हैं। और यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या फिर आप दोनों को ऐसे लग रहा है कि भाई ये इस Relationship के लिए या फिर आप लोगों के लिए फेयर नहीं हो रहा है, कहीं ये आप डिज़र्व नहीं करते हैं। और कहीं देखिए किसी तरीके का एक इनजस्टिस भी आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए एक्सटर्नल हो सकता है, सर्कमस्टांसेस हो सकती हैं, सिचुएशंस हो सकती हैं,
जो लोग आपकी लाइफ में हैं उनकी तरफ से कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके ही बिलीफ सिस्टम्स हो सकते हैं। तो देखिए जो भी हो, कुछ इश्यूज, प्रॉब्लम्स, डिफ़िकल्टीज कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में इस Relationship में रह रही हैं। और देखिए यहाँ पे मिड मई के लिए विटनेस एंड जजमेंट के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी इश्यूज़ हैं आप उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाह रहे हैं। जिसे बोलते हैं ना, एक विटनेस होके हर चीज़ को देख रहे हैं और बहुत ही स्लोली और ग्रेजुअली आगे बढ़ना चाह रहे हैं या बढ़ रहे हैं। आप लोगों को ऐसे लग सकता है कि भाई बियॉन्ड द पॉइंट कोई रिस्क ना लें, धीरे चलें लेकिन श्योर शॉट हो। जैसे टॉर्टोइज होता है ना, स्लो एंड स्टडी आगे बढ़ता है, तो वैसे ही आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक आगे बढ़ना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस लेने पड़े तो वो भी लेते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि एक एंडिंग, एक बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। एंड देखिए एंड ऑफ मे के लिए यहाँ पे touching one another and the magician reverse के कार्ड्स कहते हैं कि अगेन बहुत एक प्यार मोहब्बत एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं, एक दूसरे को you know अगेन मैं कहूँगी टच करना चाह रहे हैं, सुनना चाह रहे हैं, कहीं एक दूसरे को महसूस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। होता है ना जब दो लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं तो बिना बोले उनकी बात समझ लेते हैं और बिना कहे you know उनकी बात सुन लेते हैं और you know अगेन एक दूसरे का साथ चाहते हैं, फिज़िकल इंटीमेसी चाहते हैं, बहुत एक नज़दीकी चाहते हैं। वही कहीं you know अगेन इस Relationship में हो रहा है या फिर आप लोग चाह रहे हैं। और मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों को लेकर अगर आपको थोड़ा सा मैनिपुलेटिव होना पड़े, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को हैंडल करना पड़े, तो उसके लिए भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रेडी दिख रहे हैं। और देखिए Pisces, ये आपकी एनर्जीज मुझे ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं और देखिए बहुत स्मार्टली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। इन द प्रोसेस हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी होते हुए दिख रहे हैं। तो ये थी Pisces आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।